नमस्कार आप देख रहे हैं डीवी लाइब मैं हूँ राजीव जी हैं रक्षा बंधन के दिन देश की पहलवान बहादूर हार को जीत में बदलने वाली बेटी साक्षी ने बहनों को ही नहीं भाईयों को भी तोफा दिया है पिछले बारह दिनों से पदक की आस लगाए बैठे करोड़ों भारतियों के लिए साक्षी ने रियो अलम्पिक में अंठावन भारबर्ग फ्री स्टाइल कुष्टी में कांस से पदक जीता है किरिकस्तान की पहलवान एसुलू तीनी विकोवा से जब उनका मुकाबला परारंब हुआ तो उमीदे तूट रही थी कि वे शायद ही जीत पाएं लेकिन बकौल साक्षी उन्होंने अपने भीतर कोई नकारात्मक विचार नहीं आने दिया और यह ठान लिया कि उन्हें किसी भी हाल में पदक हासिल करके ही यहां से जाना है मुकाबले के आखरी छणों में जब सब को चौकाते हुए उन्होंने गजब का पलटवार किया और कांसे पदक अपने नाम किया साक्षी मलिक की अब तक की उपलब्दियों और उनके संगर्शों से अधिकतर लोग अंजान ही थे साक्षी के माता पिता भाई सब को अपनी पहलवान बेटी पर गर्व है और देश को भी 24 वर्षी साक्षी के पिता सुखबीर मलिक दिल्ली ट्रांसपोर्ट का उपरेशन में कारेरत हैं साक्षी को 12 साल की उम्रे से ही कुष्टी में दिल्चस्पी थी तमाम विरोत के बावजूद इस सफर में साक्षी के माता पिता के अलावा स्कूल और कॉलेज ने भी उनकी काफी मदद की साक्षी ने 2010 में जूनियर विश्व चैंपियन्शिप में कांस पदक जीता था 2014 में उन्होंने सीनियर लेवल पर डेव शुल्ज अंतररास्टी रेस्लिंग टूनामेंट में अमेरिका की जैनिफर पेज को हरा कर 60 किलोग्राम भार वर्ग में स्वान पदक जीता साक्षी के पदकों का सिलसला यहीं नहीं थमा जुलाई 2016 में उन्होंने स्पैनिश ग्रैंट प्रिक्स में कांस पदक जीत कर रियो उलम्पिक के लिए अपनी तैयारी का नमूना पेश कर दिया था साक्षी ने उलम्पिक महिला कुष्टी में पदक जीतने वाली पहली भारती महिला बनकर इतिहास रचा है उनसे पहले माज तीन महिलाएं कर्णम मलिश्वरी, मैरीकॉम और साइना नहवाल ही उलम्पिक में पदक लेने पोडियम पर चड़पाई है इन सभी खिलाडियों के लिए जीत का सफर बेहत कठिन और चुनोती पुर्ण भरा रहा है हर किसी के नीजी संगर्ष रहे हैं जिन से जूजकर बिना हार माने जीत का जज़बा लिए वे आगे बढ़ीं अच्छा है कि भारती महिला विजयताओं की सुची धीरे धीरे बढ़ रही है देखते रहे हैं डीवी लाइब